एक, दो और तीन मई कुंभ राशि तीन दिन की तीन खुशखबरियाँ मिलकर रहेगी। ये दिन जो कि वापस कभी भी नहीं आएँगे तो इन दिनों का मजा जरूर ले और इसका फायदा जरूर उठाए। ग्रह नक्षत्रों की चाल लगातार बदलती रहती है, जिसकी वजह से हर किसी मनुष्य के जीवन में तरह तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रह नक्षत्रों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से जीवन में शुभ परिणाम मिलते हैं, परंतु इनकी स्थिति ठीक ना होने के कारण जीवन में बहुत सी परेशानियाँ उत्पन्न होने लगती हैं। बदलाव प्रकृति का नियम है और यह निरंतर चलता रहता है, इसको रोक पाना संभव नहीं है। ज्योतिष गणना के अनुसार कुंभ राशि के लोग ऐसे हैं जिनकी कुंडली में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति शुभ संकेत दे रही है। इन राशि वालों के ऊपर भगवान श्री विष्णु जी की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहेगी और कामकाज में तरक्की मिलने के योग बन रहे हैं। आपके मन में परोपकार के कार्य करने की इच्छा जागृत हो सकती है। जरूरतमंदों की मदद करके आपका मन काफी खुश होगा। घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। स्वास्थ्य संबंधित परेशानियों से छुटकारा मिल सकता है। बच्चों की तरफ से चिंता कम होगी। आपको अपनी भागदौड़ का अच्छा नतीजा मिलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा व्यतीत होगा। भगवान विष्णु जी की कृपा से घरेलू सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। ऐसी कुछ जरूरी बातें जो कि आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक देखें और भगवान श्री विष्णु जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय विष्णु देव जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इन तीन दिनों में आपको किस तरह की खुशखबरियां मिल सकती हैं उसके बारे में। अभी उत्सव मनाने का समय है। आपको अपनी कड़ी मेहनत का फल मिलने वाला है और मूल्यांकन भी सकारात्मक रहेगा। आपके सहकर्मी और सुपरवाइजर आपके प्रयासों के लिए सराहना कर रहे हैं। इन पलों की अभी मजा लें क्योंकि आपने इन्हें खुद कमाया है। नए विचार और आविष्कार जीवन में उत्साह लेकर आएँगे। सबसे मिलना और उत्सव जीवन में प्यार का रंग लेकर आ रहे हैं। जल्दी से नई योजनाओं को बनाएँ और जीवन का मजा लें। आप अपने बारे में क्या सोचते हैं ये बात मायने नहीं रखती है, बल्कि ये बात मायने रखती है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। अगर हम सामान्य राशिफल की बात करें तो यह पल आपके लिए बेहद शुभ है। आपको कोई नया प्रशिक्षण या कक्षा शुरू करने या किसी यात्रा का भी मौका मिल सकता है। आपके जीवन में एक सलाहकार, शायद आपके पिता या पिता के जैसा कोई व्यक्ति आपको जीवन में सही मार्ग दिखाने में मदद करेगा। क्या आप निराश महसूस कर रहे हैं? अपने आप में दृढ़ विश्वास रखें और जल्द ही आप सभी बाधाओं को दूर पाएँगे।
लोग अपने वादों को पूरा नहीं कर सकते, इसलिए लोगों पर विश्वास ना करें। धन खुशियां नहीं खरीद सकता, लेकिन स्वयं हमें अपने खुद को चुनने का मौका देता है। अगर हम ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आप विद्यार्थी हैं तो आपको अपने समय का सदुपयोग करने की जरूरत है। आप जितना ज्यादा परिश्रम करेंगे उतना अच्छा फल आपको मिलेगा। लापरवाही आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। नौकरी पेशा जातकों को अपने पेडिंग कार्यों की लिस्ट बढ़ाने से बचने की जरूरत है, अन्यथा आपके बॉस का मूड खराब हो सकता है। व्यापार से जुड़े जातकों को ठीक-ठाक आर्थिक फायदा हो सकता है। अगर आप कुछ बड़ा करने की सोच रहे हैं तो आपको जल्दबाजी से बचने की सलाह दी जाती है। पारिवारिक जीवन में स्थितियां सामान्य रहेगी। घर के सदस्यों के साथ आपका रिश्ता अच्छा रहेगा। दोस्तों, धन राशिफल की बात करें तो कोई नया कार्य शुरू कर रहे हैं तो अपने शिक्षक या पिता की तरह किसी व्यक्ति की राय ले लें। विद्यार्थी उच्च शिक्षा के लिए विदेश यात्रा कर सकते हैं। अपने करियर को शिखर तक ले जाने के लिए यह समय उचित है। बस जरूरत है सकारात्मक सोच व कड़ी मेहनत की। आप निराश महसूस करेंगे, लेकिन अपने विश्वास को कम ना होने दे। आप उन मुसीबतों का भी कुशलता से सामना करेंगे जो आपकी प्रगति को प्रभावित कर रही है। लोग अपने वायदों को पूरा नहीं करेंगे। धन मुख्य मुद्दा है। माना कि धन से सब कुछ नहीं खरीदा जा सकता, लेकिन इससे जीवन आसान हो जाता है। दोस्तों, करियर राशिफल की बात करें तो यदि आप बेरोजगार चल रहे हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा संदेश ला सकता है। हो सकता है कि ये वो काम ना हो जिसका इंतजार आप कर रहे हैं, लेकिन आपको अपने आप को ये तसल्ली देनी चाहिए कि स्थिति में सुधार हुआ है। इस समय का सदुपयोग करते हुए कुछ पैसा बना लेना चाहिए। आखिर में स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आपका अहम आपको अच्छे मानसिक स्वास्थ्य का आनंद नहीं लेने देगा। ऐसी परिस्थितियां आ सकती हैं जिससे आपकी मानसिक स्थिरता प्रभावित हो सकती है। इसलिए आप खुद में सकारात्मक बदलाव लाएं ताकि नकारात्मक सोच से बच सके। आप दूसरों की खुशियां और दुख को बांटें। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं दूध के इन उपायों से दूर होगी जीवन की परेशानियां, घर में होगा सुख समृद्धि का वास। पोषक तत्वों से भरपूर दूध को बेहतरीन आहार माना जाता है, जो सेहत के लिए गुणकारी साबित होता है। आध्यात्मिक रूप से भी दूध का उपयोग देवी देवताओं के पूजन के लिए किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ज्योतिष विज्ञान में भी दूध का बड़ा महत्व होता है, जो आपकी कई परेशानियों को दूर करने का काम करता है। आज इस वीडियो में हम आपके लिए दूध के उपायों से जुड़े ऐसी जानकारी लेकर आए हैं जो समस्याओं का निदान करते हुए घर में सुख समृद्धि लेकर आते हैं। तो आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में।
पहला है पॉजिटिव एनर्जी के लिए। घर में नकारात्मकता फैलने से लड़ाई झगड़े व तनाव भरी स्थिति रहती है। साथ ही किसी भी कार्य में जल्द सफलता नहीं मिलती है। इसके लिए एक बर्तन में आधा लीटर दूध और 19 बूंदे शहद मिलाए। फिर उसे घर की छत से नीचे आते हुए उस दूध के छींटे पूरे घर पर मारे। उसके बाद घर से बाहर आकर दूध के बर्तन को चौराहे पर रखकर बिना पलटे वापस आ जाए। इस उपाय को लगातार 21 दिनों तक सूर्यास्त के समय करें। इससे घर का माहौल शुद्ध होकर सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। अगला है, धन हानि से रहेगा बचाव। एक लोटे में जल व थोड़ा सा कच्चा दूध भरकर उसे सिरहाने पर रखकर सोए। सुबह नहाकर व साफ कपड़े पहनकर उस दूध को कीकर के वृक्ष को अर्पित करे। इससे निरंतर धन हानि होने से बचाव होने के साथ घर में पैसा टिकने लगेगा। साथ ही आय के नए स्रोत भी बनेंगे। अगला है, रिश्ते में आएगी मिठास। पति पत्नी में लड़ाई झगड़े व तनाव रहने से घर का माहौल खराब हो जाता है। इस समस्या से परेशान लोग हर वीरवार को कच्चे दूध में चुटकी भर हल्दी मिलाकर पीपल को अर्पित करें। उसके बाद पेड़ पर कुमकुम, गुड़ व चावल चढ़ाएं। इस उपाय को सूर्योदय के समय करें। पीपल में श्री विष्णु जी का वास होता है। ऐसे में इसे करने से उनकी कृपा होने के साथ रिश्तों में मिठास आती है। अगला है नजर उतारने के लिए। नजर लग जाने से जीवन में बहुत सी परेशानियां होने लगती हैं। इसके लिए एक बाउल में दो बड़े चम्मच कच्चा दूध, पांच छोटे चम्मच देसी घी, एक बड़ा चम्मच आग के जड़ की राख मिलाए। फिर उसे नजर लगे व्यक्ति के सिर से लेकर तलवों तक मले। बाद में गुनगुने पानी से नहा ले। इसे नजर उतारने में मदद मिलती है। इस बात का खास ध्यान रखें कि मसाज सिर से शुरू करनी चाहिए। और आखिरी है, अगर बच्चा दूध ना पिए। छोटे बच्चे के मानसिक व शारीरिक विकास के लिए दूध बेहद ही जरूरी होता है। ऐसे में अगर आपका बच्चा इसे ना पिए तो थोड़े से कच्चे दूध को बच्चे के सिर से सात बार घुमाकर कुत्ते को पिला दे। इससे उस पर लगी नजर दूर हो जाएगी, साथ ही बच्चा दूध पीने लगेगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।